नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब किजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.naysubha.org naisubeh.org नई सुभा कुकिंग फ्रिटोरियल्स में खुशाम दीत मैं हूँ प्रिजा हुसेन और हमारी आज की रेस्पी है भिंडी भिंडी बनाने के अज़्जा भिंडी एक किलो प्यास दो मीडियम साइज टिमाटर चार मीडियम साइज रेट्चिली पाउडर 1 टी स्पून जीरा पाउडर 1 टी स्पून धन्या पाउडर 1 टी स्पून और हल्दी पाउडर 1 टी स्पून नमक हस्पे साइका ओल हस्पे जरूरत चिंजर गार्लिक पेस्ट 1 टेबल स्पून भिंडी बनाने का तरीका सबसे पहले आप एक किलो भिंडी को दो कर खुश्क कर लें जब भिंडी खुश्क हो जाए तो उसको काट लें और टीप फ्राइ कर लें पांच से छे मिनट के लिए आप भिंडी को टीप फ्राइ करें और टेश आउट कर दें फिर दूसरी दरफ एक कुकिंग पैन में वन पोर्थ कप कुकिंग ओल शामिल करें और इसमें दो प्यास हलके से सौते करें जब प्यास सौते हो जाएं तो हम इसमें जिंजर गारलिक पेस्ट शामिल करेंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट शामिल करने के बाद हलका सा फ्राई करें और इसमें तीन से चार टेमाटर क्यूब्स की शकल में काट के शामिल करें जब टेमाटर थोड़ी से नरब हो जाएं तो इसमें तमाम मसाले यानि लाल मिर्चों का पावडर, जीरा पावडर, धनिया पावडर, हल्दी पावडर और नमक शामिल करके अच्छे से भून ले मसाला जब अच्छे से भून जाये तो हमने जो भंडी डीप प्राई की थी वो इसमें शामिल करें और अराम से हलके चमच से इसको मिक्स करें और 5-7 मिनट के लिए दम पे छोड़ दें 5-7 मिनट के बाद बिंडी को बहुत एतियाद से मिक्स करें यात रहे कि भिंडी में मुझलसल चमचा नहीं चलाना क्योंकि भिंडी बहुत नाजूक सबजी होती है हम जितना इसमें चमच का इसनमाल करेंगे अमारी भिंडी उतनी मैश हो जाएगी इसलिए भिंडी को मिक्स करते वे चमचे का इसनमाल बहुत एत्याद से करना है यह थी हमारी सिंपल भिंडी बनाने की रेस्पी लेकिन अगर आप चटपटी अचारी भिंडी बनाना चाहते हैं यानि सबसे वहले आप भिंडी डीप फ्राइंग करें उसके बाद दूसरे पैन में प्यास सौते करें अर्द्रक लस्तन का पेस्ट शामल करें टेमाटर शामल करें और जो हमने मसाले शामल किये थे जीरा धनिया उन मसालों के बजाए तीन टेबल स्पून अचार गोश मसाला शामल करके अच्छे से भून लेreiben और बूनने के बाद इसमें भिंडी शामिल करके 5-7 मिनट का दम दे दे और आपकी मज़ेदार सी अचारी भिंडी तयार हो जाएगी ये थी हमारी आज की रेसिपी सिंपल भिंडी और अचारी भिंडी मिलते हैं आपसे नई रेसिपी के साथ जब तक के लिए अल्ला हाफिज ये मालमाती मवाद नई सुभा की जानिब से पेश किया गया अपनी आरा के इज़ार के लिए कॉमेंट कीजिए या डिस्क्रिप्शन में दिये गए राप्ते के जराए इस्तमाल कीजिए झाल